महाराष्ट्र के साढ़े तीन शक्तिपीठों में से एक श्री कोल्हापुर की श्री महालक्ष्मी देवी है। लाखों भाविकों का आस्था स्थान होने पर भी आज श्री महालक्ष्मी देवी की मूर्ति की दुर्दशा हुई है। देवी की मूर्ति की दुर्दशा एवं रक्षा के उपाय, इस विषय के संदर्भ में अधिवक्ता नीलेश सांगोलकर जी हमारा उद्बोधन करेंगे। तत्पूर्व हम सभी उनका परिचय जानकर लेते हैं। सोलापुर महाराष्ट्र के अधिवक्ता नीलेश सांगोलकर जी हिंदू जनजागृति समिति के अधिवक्ता संगठक है। आपका आध्यात्मिक स्तर बासठ प्रतिशत है। मैं आपसे अनुरोध करता हूं कि वे इस महत्वपूर्ण और गंभीर विषय पर हम सभी का मार्गदर्शन करें।
Hindu धर्म संस्थापक भगवान श्री कृष्ण, हिंदू राष्ट्र स्थापना के प्रेरणा स्रोत सच्चिदानंद परब्रह्म गुरुदेव जी एवं उपस्थित संतों के चरणों में वंदन कर विषय को आरंभ करता हूँ। करवीर अर्थात कोल्हापुर श्री महालक्ष्मी देवस्थान, महाराष्ट्र में जो साढ़े तीन शक्तिपीठ है उसमें से जागृत देवस्थान जो कोल्हापुर में है। हाल में ही कोल्हापुर देवस्थान में जो श्री महालक्ष्मी देवी की मूर्ति है वो विद्रूप होने की वार्ता मार्च 2023 में प्रसिद्ध माध्यमों से झलकी थी। तब मूर्ति की अवहेलना रोकने के हेतु हम क्या उपाय कर सकते हैं, इस संदर्भ में हम कोल्हापुर में गए थे। कोल्हापुर में जाकर महालक्ष्मी देवी की मूर्ति का निरीक्षण करना, शासकीय ब्यौरे एवं न्यायालयीन कागज पत्र पढ़ना, मूर्ति के श्री पूजक, मंदिर के उपाध्याय, करवीर शंकराचार्यों के प्रतिनिधि एवं जिलाधिकारी, हिंदुत्ववादी संगठन के कार्यकर्ता, इन सभी से मिलने के उपरांत जो सूत्र ध्यान में आए वो सूत्र आप सभी के सामने प्रस्तुत करता हूं। हम सबसे पहले समझ के लेंगे कि 100 वर्ष की आयु में श्री महालक्ष्मी देवी की मूर्ति की स्थिति क्या है। 1920 में जब मूर्ति का बायां हाथ भग्न हुआ तो मूर्ति का बायां हाथ धातु की पट्टियों से टांगकर मूर्ति को जोड़कर रखा गया। हम सभी को ज्ञात है, यदि हमारा हाथ यदि फ्रैक्चर होता है तो एक महीने तक ये हाथ गले में टांग कर रखने में कितनी कठिनाई होती है। यहाँ पे ध्यान में दे सकते हैं, 103 वर्ष से मूर्ति का बायां हाथ मूर्ति से टांग कर यानी टंगी हुई अवस्था में रखा गया है। वर्ष 1955 में यानी इन द ईयर ऑफ 1955 में मूर्ति की जर्जर अवस्था देखकर पूरी पीठ के तत्कालीन शंकराचार्य योगेश्वरानंद तीर्थ ने पहल की और मूर्ति के ऊपर शास्त्रीय वज्रलेपन किया।
मूर्ति की आयु में यानी मूर्ति की जीवन काल में यदि वज्रलेपन किया जाता है तो एक या दो बार ही वज्रलेपन किया जाता है। एक बार मूर्ति पर वज्रलेपन करने से मूर्ति की आयु 100 साल तक होती है। लेकिन गत 68 वर्षों में महालक्ष्मी देवी की मूर्ति के ऊपर बार-बार वज्रलेपन अर्थात अशास्त्रीय रासायनिक संवर्धन की प्रक्रिया की गई है। रासायनिक संवर्धन यानी जहां पे मूर्ति भंग होती है वहां पे रासायनिक लेपन किया जाता है। Hindu धर्मशास्त्र पारंपरिक पद्धति से वज्रलेपन की अनुमति देता है, लेकिन धर्मशास्त्र ज्ञात नहीं करना, धर्मशास्त्र के आधार पर वज्रलेपन न करने हुई पुरातत्व विभाग के द्वारा हर 6 महीने में वज्रलेपन किया जाता है। वज्रलेपन करना यानी किसी शरीर के ऊपर सर्जरी यानी शल्य कर्म करने जैसा ही अत्याचार मूर्ति के ऊपर हो रहा है। वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे यानी 1997 में कोल्हापुर के जिलाधिकारी ने मूल मूर्ति जर्जर रोकने के लिए मूर्ति के ऊपर स्नान, अभिषेक एवं नित्योपचार बंद किए गए। यानी गत 26 वर्षों से मूल मूर्ति के ऊपर स्नान, अभिषेक एवं नित्योपचार के ऊपर पाबंदी लगाई गई है। यानी अभी हम ये विषय प्रस्तुत करते समय कुछ छायाचित्र यहाँ पे दिखाए रहे हैं। ये किसी के भावनाओं को आहत पहुंचाने के लिए नहीं, लेकिन वास्तविकता क्या है, मंदिर सरकारीकरण का दुष्परिणाम क्या है और हमें आगे चल के क्या करना होगा, यह विषय समझने के लिए यहाँ पे हम छायाचित्र के माध्यम से यह विषय प्रस्तुत कर रहे हैं। हम सभी को पता है कि मूर्ति के ऊपर स्नान, अभिषेक एवं नित्योपचार करने के उपरांत ही देवतत्व जागृत होता है। तथापि यह उपचार पूर्ण रूप से बंद है, यानी सभी भक्तों का एक बड़ी मात्रा में यह उपहास ही चल रहा है। इस संदर्भ में कोल्हापुर के विविध समाज में जो देवी के भक्तगण हैं उन सभी को एकत्रित कर हमने देवी भक्त सकल Hindu समाज यह व्यासपीठ का निर्माण किया। इस व्यासपीठ के माध्यम से हम कोल्हापुर के जिलाधिकारी से यह मूर्ति के ऊपर स्नान, अभिषेक एवं नित्योपचार शुरू करने की दृष्टि से, आरंभ करने की दृष्टि से हम निवेदन दिए। तत्कालीन जिलाधिकारी ने अपनी लाचारी दर्शाते हुए कहा कि मूर्ति की स्थिति अच्छी नहीं है, यह मंदिर सरकारी अधिग्रहण का दुष्परिणाम है, यह हमें ध्यान में रखना होगा। अब कितने समय तक श्री महालक्ष्मी देवी के मूर्ति के स्नान, अभिषेक इसके ऊपर प्रतिबंध रहेगा, यह प्रश्न आज भी अनुत्तरित है। वर्ष 2015 में रासायनिक प्रक्रिया मूर्ति के ऊपर की गई। हिंदू जनजागृति समिति द्वारा भारी मात्रा में विरोध करने के उपरांत भी 2015 में मूर्ति के ऊपर वज्रलेपन किया गया। उससे क्या हानि हुई ये हम यहाँ पे समझ के लेंगे। यह रासायनिक संवर्धन करते समय मूर्ति के मुख्य भाग पर यानी सिर पर नाग न बनाकर पुरातत्व विभाग ने मुकुट बना दिया।
उसी के साथ महत्वपूर्ण प्रतीक भी उन्होंने नहीं बनाए, यानी मूल मूर्ति का रूप ही उन्होंने बदल दिया। इस संदर्भ में करवीर महात्म्य शिलालेख इसमें स्पष्ट उल्लेख होते हुए भी मूर्ति के प्रतीक नहीं बनाए गए। मूल मूर्ति में देवी का वाहन सिंह स्पष्ट रूप से दिखाई देता है, जबकि रासायनिक संवर्धन की हुई मूर्ति में सिंह स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देता। मूल मूर्ति में मूल मूर्ति का छायाचित्र में हम नेत्र देख सकते हैं और रासायनिक संवर्धन प्रक्रिया की गई जो मूर्ति है उसकी नेत्र भी हम देख सकते हैं। तो हम सभी को ध्यान में आएगा कि मूल मूर्ति के छायाचित्र में जो देवी के नेत्र है वो अधिक तेजस्वी है, अधिक जागृत है। इसी के साथ संवर्धन की गई जो मूर्ति है उस मूर्ति के नेत्र भी हम यहाँ पे देख सकते हैं। और दोनों मूर्तियों में हम सभी को ध्यान में आएगा कि देवी की जो मूल मूर्ति है तो उसमें आभूषण स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं, अपितु जो रासायनिक संवर्धन की गई मूर्ति है उसमें आभूषण स्पष्ट रूप से नहीं दिखाई देते। पुरातत्व विभाग द्वारा की गई रासायनिक प्रक्रिया के नाम से जो प्रक्रिया की जा रही है उसकी ढकोसलेबाजी वर्ष 2017 में उजागर होने लगी। मूर्ति के ऊपर सफेद रंग के दाग दिखाई देने लगे तो पुनः एक बार मूर्ति के ऊपर रासायनिक संवर्धन की प्रक्रिया की गई। वर्ष 2022 और 23 में अधिक दुष्परिणाम दिखाई देने के कारण मूर्ति के ओठों पर हुई हुई क्षति छिपाने हेतु फिर एक बार नवरात्र उत्सव आरंभ होने से पूर्व मूर्ति के ऊपर रासायनिक संवर्धन यानी वज्रलेपन किया गया। तदुपरांत देवी के चेहरे के हावभाव ही पूर्ण रूप से बदल गए। इस साल यानी 26 जनवरी 2023 में मूर्ति के बाएं कान के निकट की खपची निकल गई। इस संदर्भ में न्यायालय द्वारा 14 फरवरी 2023 को सुनवाई रखने के उपरांत भी प्रशासन, मंदिर के श्री पूजक, देवस्थान समिति एवं पुरातत्व विभाग इनमें से किसी ने भी उत्तर नहीं दिया। वर्तमान में देवी की मूर्ति अत्यंत जर्जर हुई स्थिति में है। देवी के पान हाथ पान पात्र का जो हाथ है उसकी दो उंगलियां पूर्ण रूप से जर्जर हुई है। साथ ही माड़ुंग यानी सिट्रॉन फ्रूट जो हाथ देवी के हाथ में जो फल है उस दाई हाथ की उंगलियां भी पूर्ण रूप से जर्जर हो गई है। इसी के साथ देवी के पैरों की उंगलियां ही पूर्ण रूप से निकल गई है। भाइयों, श्री महालक्ष्मी देवी की मूर्ति की जैसे यदि स्थिति होती है तो ये श्री पूजक, देवस्थान समिति के सदस्य, जिलाधिकारी न जाने कितने डॉक्टरों से मिलते। खुद की शारीरिक स्थिति अनदेखी न करने वाले देवी की मूर्तियों के संदर्भ में अनदेखी करते हैं। यही इसमें ध्यान में आता है। श्री महालक्ष्मी देवी भी ऐसे नाममात्र हिंदुओं को ध्यान क्यों रखे, यह प्रश्न यहाँ पे आता है।
उस संदर्भ में जब हमने संपर्क किए तो करवीर शंकराचार्य का अपवाद छोड़कर कोल्हापुर के सभी घटकों में मूर्ति भंग होने पर क्या करना चाहिए, इसके संदर्भ में अनुचित धारणाएं हैं। और दुर्भाग्य की यह बात है, धर्मशास्त्र क्या कहता है यह समझने की स्थिति में भी वो नहीं है। ऐसे हमें संपर्क करते समय ध्यान में आया। इस संपर्क करते समय श्री पूजक मंडल यानी मंदिर में देवी की मूर्ति की जो पूजा करते हैं, इनका संगठन है। पुजारियों की अयोग्य एक मानसिकता है कि अयोग्य कृतियों के कारण मूर्ति के भंग हो गई है, ऐसा आरोप न लगने के लिए उन्होंने इसलिए श्री पूजक मंडल झूठ बोल रहा है कि मूर्ति भंग नहीं हुई है। उन्होंने श्रृंगेरी पीठ के शंकराचार्य को यह असत्य बताया और मूर्ति केवल जर्जर हुई है, यही बात उन शंकराचार्य को उन्होंने बताई। और श्रृंगेरी पीठ से वो एक धर्म निर्णय लेके आए हैं कि मूर्ति के ऊपर सुवर्ण कवच चढ़ाकर अभिषेक एवं पूजा आरंभ कर सकते हैं। अब वे वह धर्म निर्णय लेकर कोल्हापुर के मंत्री, जिलाधिकारी, इन सबसे वह मूर्ति बदलने का विरोध कर रहे हैं और मानसिक और भावनिक स्तर पर आह्वान कर रहे हैं कि जब अपनी मां की दुर्घटना होती है, मां के हाथ को चोट पहुंचती है, तो क्या हम हमारी मां बदलते हैं? यानी मानसिक और भावनिक स्तर पर आह्वान कर श्री पूजक मंडल मूर्ति बदलने का विरोध कर रहे हैं। प्रस्तुत यहाँ पे करते समय ध्यान में आता है कि मंदिर के श्री पूजक यानी पुजारी इनको यानी धर्म के प्रतिनिधि है, उन्हें धर्म का और अध्यात्म का ज्ञान होना चाहिए। परंतु दुर्भाग्य से वर्तमान में कोल्हापुर है क्यों, सभी के मंदिर की पुजारियों की दयनीय स्थिति है कि अभी उन्हें धर्म शिक्षा देने की आवश्यकता है। कोल्हापुर मंदिर प्रशासन जो है, जो मंदिर है, वो महाराष्ट्र शासन द्वारा संचालित है। पश्चिम महाराष्ट्र देवस्थापन व्यवस्थापन समिति द्वारा यह संचालित है, यानी उसका प्रशासक जिलाधिकारी है। वो जिलाधिकारी भी इस संदर्भ में तटस्थता की भूमिका में है। यानी मंदिर में श्री पूजक जो है वो ब्राह्मण वर्ग के हैं, तो उनमें बाहर और अंदर जाति के आधार पर झगड़े होते हैं। मंदिर की गर्भगृह की व्यवस्था श्री पूजक यानी मंदिर के पुजारियों के पास है और बाहर का व्यवस्थापन मंदिर समिति के सदस्यों के पास है। यानी उन्होंने एक अघोषित विभाजन करके रखा है कि गर्भगृह की यानी मूर्ति के संदर्भ में जो जिम्मेदारी है वो श्री पूजक मंडल की है, यानी तटस्थता तटस्थता की भूमिका में जिलाधिकारी है। ये गत सात और आठ वर्षों से Hindu Janajagruti Samiti का यह अनुभव है।
इसी से हमें ध्यान में आता है कि मंदिर के पुजारी एवं प्रशासक सरकारी क्यों न होने चाहिए और देवी के भक्त क्यों होने चाहिए, इससे हमें ध्यान में आता है। इस संदर्भ में हम जब पत्रकारों से मिले तो ध्यान में कैसे आया कि यदि इतनी बड़ी मात्रा में मूर्ति की अवस्था स्थिति जर्जर हुई है, उंगलियां नहीं है, तब भी पत्रकारों ने प्रसार माध्यमों से एक अघोषित प्रतिबंध लगा के रखा है। तब हमने एक पत्रकार से पूछा कि इस संदर्भ में अघोषित प्रतिबंध क्यों लगा के रखा है, तो उन्होंने बताया कि कोल्हापुर ये देवी के श्रद्धा का विषय है। लोगों को यदि ये समाचार पता चलता है तो कोल्हापुर में वातावरण विस्फोटक हो जाएगा। इन सभी माध्यमों ने सामूहिक निर्णय लेकर सभी वार्ताओं पे ऊपर उन्होंने प्रतिबंध लगाया है। बंधुओं, यदि धर्मद्रोह चल रहा है उस समय मूकदर्शक बैठे रहने वाले पत्रकार भी धर्मद्रोही है, यह हमें यहाँ पे समझ के लेने की आवश्यकता है। मंदिर के मूर्ति के संदर्भ में क्या करना चाहिए, इसमें मतभिन्नता होने के कारण स्थानीय धर्माधिकारी जो है वो भी समूह किसी भी निर्णय तक अभी तक नहीं पहुंच पाया है। यदि हम शास्त्र का अध्ययन करते हैं तो हमें ध्यान में आता है कि शास्त्र के अनुसार मंदिर के मूर्ति के दो प्रकार होते हैं। एक है बनाई हुई मूर्ति और दूसरी है अनादि सिद्ध यानी स्वयंभू मूर्ति। देवता की बनाई हुई मूर्ति यानी उसी उत्पत्ति, स्थिति एवं लय का नियम लागू होता है। इसलिए मूर्ति जर्जर होने पर अथवा भंग होने पर धर्मशास्त्र के अनुसार उसकी तत्वधारण विधि में कर नई मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठापना कर जा सकती है। अनादि सिद्ध मूर्ति यानी यह मूर्ति किसी भी मूर्तिकार द्वारा तैयार नहीं की गई है, अपितु अपने आप यह मूर्ति उत्पन्न हुई है। उदाहरण के तौर पर यदि हम देखेंगे तो ज्योतिर्लिंग शनि शिंगणापुर की शनि की मूर्ति यानी ये अनादि सिद्ध मूर्तियां हैं। अनादि सिद्ध मूर्ति यदि भंग होती है तब भी उसके ऊपर पूजा की जा सकती है, ऐसा हमारा धर्मशास्त्र कहता है। उसी के साथ देवता की बनाई हुई मूर्ति को किसी सिद्ध पुरुष ने स्पर्श किया हो तब भी मूर्ति जर्जर होने के उपरांत भी उसके ऊपर पूजा अर्चा हम कर सकते हैं। कोल्हापुर में कुछ धर्माधि-, धर्माधिकारियों का कहना है कि आदि शंकराचार्य चैतन्य महाप्रभु जैसे सिद्ध पुरुषों द्वारा मूर्ति को स्पर्श करने के कारण यह मूर्ति बदलने की आवश्यकता नहीं है। इन सभी भिन्न भिन्न भूमिकाओं के कारण कोल्हापुर श्री महालक्ष्मी देवी की मूर्ति की अवहेलना प्रतिदिन चल रही है। वर्तमान में प्रबोधन द्वारा हमने कोल्हापुर के कुछ समाज के घटकों में इस संदर्भ में अनुचित जो धारणा फैली हुई है वो धारणाएं बदलने हेतु हमने संपर्क कर वो प्रयास हमने किए हैं, वो सफल है। लेकिन अब भी नई मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठापना करना, इसके लिए भरपूर कार्य करना आवश्यक है। यह कोल्हापुर का हमारा एक उदाहरण है, लेकिन महाराष्ट्र में सरकार नियंत्रित जितने मंदिर हैं, पंढरपुर है, तुलजापुर है आदि सभी बड़े मंदिरों में यह अल्पाधिक मात्रा में यही सभी जगह पे हमें अनुभव है। बंधुओं, शीघ्र से शीघ्र सर, मंदिर सरकारीकरण से मुक्त करना ही एकमात्र उपाय है। इस संदर्भ में हम सभी प्रयास करें, यह कहकर मैं मेरे वाणी को गुरु के चरणों में विराम देता हूँ। नमस्कार।
श्री महालक्ष्मी माता की जय। श्री महालक्ष्मी माता की जय। हर हर महादेव, हर हर।